गुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, आज दासी आप जी के बीच में सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की अपार कृपा से, इनके आशीर्वाद से जो विचार रखने जा रही है, इन विचारों का टॉपिक ये है कि अगर हमारा सतगुरु निरंकार पर विश्वास पूर्ण है तो हम इस संसार के सागर से पार हो सकते हैं। ऐसे ही कहते हैं कि एक नौजवान काशी में घूम रहा था, उसके कपड़े ढीले ढाले थे। घूमता घूमता वह एक सुनसान सड़क पर पहुंच गया। सड़क के पास ही एक तालाब था। तालाब के आसपास ऊंचे ऊंचे पेड़ थे। पेड़ों के ऊपर सैकड़ों की संख्या में बंदर बैठे थे। कहते हैं कि जब वह नौजवान तालाब के पास से गुजरा तो कुछ बंदर उस नौजवान के पीछे लग गए। बंदरों को अपने पीछे आता देख वह नौजवान घबरा गया। उसने सहायता के लिए इधर उधर देखा, लेकिन सड़क बिल्कुल सुनसान थी, कहीं भी कोई आदमी नहीं दिखाई दिया। अपने आप को अकेला पाकर उस नौजवान के होश ही उड़ गए। वह डरकर भागने लगा। उसको भागता देखकर बंदर भी उसके पीछे पीछे दौड़ने लगे। शायद उन्हें उस नौजवान को तंग करके कुछ ज़्यादा ही मज़ा आ रहा था। कुछ बंदर भागकर उसके बिल्कुल पास पहुंच गए। एक दो तो उसकी टांगों से भी लिपट गए। नौजवान का डर से बुरा हाल हो रहा था। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि उन बंदरों से कैसे छुटकारा पाया जाए। वह बस दौड़े ही चला जा रहा था। तभी उसके कानों में एक गंभीर आवाज़ पड़ी, बंदरों से डरकर भागो नहीं, सर्वव्यापी परमपिता परमात्मा पर विश्वास रखकर उनका मुकाबला करो। यदि बंदरों से डरकर भागोगे तो वे तुम्हें मार डालेंगे। यह आवाज़ पास से गुजर रहे एक राहगीर की थी। उस राहगीर की बात ने उस नौजवान पर जादू सा असर किया। दिल में प्रभु विश्वास से शक्ति लेकर वह वहीं पर खड़ा हो गया। उसको वहीं पर खड़े होते देखना बंदरों के लिए नई बात थी। वे भी ठिठक कर रुक गए। बंदरों को ठिठक कर रुकता देखकर उस नौजवान का हौसला बढ़ा। वह बड़ी फुर्ती से चिल्लाता हुआ बंदरों की ओर झपटा। उसकी गुस्से भरी मुद्रा देखकर बंदर डर गए। वे घबराकर पीछे की ओर भागे। वह नौजवान भी उनके पीछे थोड़ा सा भागा। जब बंदर काफ़ी दूर निकल गए तो वह मुस्कुराता हुआ अपने रास्ते की ओर बढ़ने लगा।
सामने ही उसे बंदरों का मुकाबला करने की प्रेरणा देने वाला राहगीर खड़ा मिला। नौजवान उसकी ओर बढ़ गया। राहगीर ने नौजवान से पूछा, तुम भाग क्यों रहे थे? तुमने पहले ही उनका मुकाबला क्यों नहीं किया? आगे से वो कहने लगा नौजवान कि मैं मुकाबला कैसे करता, मैं अकेला था और बंदर अनेक थे, फिर भी मेरे पास कोई हथियार भी नहीं था, तो मैं कैसे उनका मुकाबला कर सकता था। राहगीर बोला, अब भी तो तुम खाली हाथ ही थे। राहगीर की बात सुनकर वह नौजवान समझ गया कि यह राहगीर क्या कहना चाहता है। उसे राहगीर की बात समझ में आ गई। राहगीर ने कहा, नौजवान को राहगीर की बात समझ में आ गई। राहगीर ने नौजवान को कहा कि मुकाबला करने के लिए हथियार की नहीं, प्रभु विश्वास व मनोबल की ज़रूरत होती है। हाथ में हथियार हो या नहीं, यदि दिल में निरंकार प्रभु पर पूरा भरोसा है तो किसी भी कठिनाई का आसानी से मुकाबला किया जा सकता है। वास्तविक शक्ति हथियार या शरीर में नहीं, बल्कि दिल में होती है। नौजवान शक्ति के वास्तविक रहस्य को समझ गया था। उसे पता चल गया था कि मनोबल और ईश्वर विश्वास जैसी कोई और शक्ति नहीं है। वही नौजवान आगे चलकर स्वामी विवेकानंद जी के नाम से प्रसिद्ध हुआ। साध संगत जी, कहने का भाव यही है कि अगर हम सतगुरु पर अपना पूर्ण विश्वास रखते हैं तो फिर जो जो ये कर रहा है हमारे लिए अच्छा कर रहा है, और अगर कोई कष्ट दुख मुसीबत आती है तो उसमें भी ये हमें शक्ति देता है उस दुख से बाहर निकलने की। sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज इस शब्द की ओर हमारा ध्यान दिलाते हुए हमें यही समझा रहे हैं, भगत यही भगवान के आगे करता है अरदास सदा, तुझ पर ही विश्वास टिका हो, रहे तेरा एहसास सदा। भगत हर पल सतगुरु निरंकार के आगे यही अरदास करता है कि हे सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जी ने विश्वास दिया है, इसी तरह ये पूर्ण विश्वास जो है मेरा आप जी के दर पर बना रहे, आप जी का एहसास हमेशा रहे। कहते भी हैं कि तेरे चरणा दे दास ते तो तेरा विश्वास दिन रात मंगदे। क्यों मांगते हैं? क्योंकि विश्वास करने से ही हमारा बेड़ा पार हो सकता है, विश्वास करने से ही हम दुख सुख से पार हो सकते हैं। आगे कहा है, मुझ मछली का तुझ न सागर से नाता टूट न पाए कभी, हे ईश्वर जो तुझे भुलाए वो पल हरगिज ना आए कभी। कि जिस तरह मछली सागर में इतनी खुश रहती है, लेकिन जब मछली का नाता सागर से टूट जाता है तो फिर वो जी नहीं पाती। हम भी जीव को भी यहाँ पर मछली की संज्ञा दी गई है कि हम मछली हैं और ये सागर ये निरंकार है।
इसके साथ हमारा नाता जुड़ा है तो हम खुश हैं, और अगर इस सागर से हमारा नाता टूट गया तो हम जी नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर भी भगत यही अरदास कर रहा है, मैं मछली तू मेरा सागर, मैं मछली हूँ और तू मेरा सागर है। हे ईश्वर, तू अपना मेहर भरा हाथ हम सब पर बनाए रखना, वो पल कभी ना आए जिस पल हम आप जी को भूल जाएं। आनंद के सागर तुझ में ही गोते नित्य लगाऊं मैं, परमानंद की धार बहे ये मन शीतल कर पाऊं मैं। कि ये जो आनंद का सागर है ये सत्संग से ही मिलता है। आनंद का कोई विपरीत शब्द ही नहीं होता, तो आनंद ही आनंद है। यहाँ पर तो परमानंद मिलता है। कहते हैं कि जो संसार की चीज़ें हैं, एक समय सुख है तो दूसरे समय दुख है, एक समय यश है तो दूसरे समय अपयश है, एक समय धूप लग रही है दूसरे समय छाया भी मिलती है, एक समय लाभ हो रहा है तो दूसरे समय हानि भी होती है। लेकिन जो ये आध्यात्मिक शिक्षा है, ये सत्संग है, यहाँ पर आनंद ही आनंद मिलता है। यहाँ पर आनंद का कोई अपोजिट ही नहीं है, कुछ और है ही नहीं। आनंद परमानंद के साथ जुड़कर मिल जाता है। तो यहाँ पर यही कहा है कि परमानंद की धार बहे ये मन शीतल कर पाऊँ मैं, कि जो ये मेरा मन शीतल होगा ये सत्संग में आने से होगा। दम दम पर तुझको ही ध्याऊं, पल पल तुझे चितारूं मैं, तुम संग प्रीत लगाऊं प्रीतम, अपना जन्म संवारूं मैं। यहाँ पर भी भगत ही अरदास कर रहा है कि सच्चे पातशाह मेरे ऊपर इतनी कृपा बनाए रखना कि मैं हर पल तुझे याद रखूं, तेरे साथ मेरी प्रीत लगी रहे, जगत के साथ तो मेरा व्यवहार बना रहे, लेकिन मेरी जो प्रीत है, मेरा प्रेम है, वो तेरे साथ लगा रहे और इस तरह मैं अपना जन्म संवार के जाऊं। कृपा करो कि जुड़े हमेशा तुझसे मन की तार रहे, कहे हर देव सदा हे दाता तेरा ही आधार रहे। यहाँ पर सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने सारे ही शब्द का सारांश दे दिया है कि हे दाता सच्चे पातशाह, कृपा इतनी करना कि हमारी मन की तार जो है हमेशा आपसे जुड़ी रहे और हमारा नाता आपसे जुड़ा रहे और हम आप जी का आसरा लेते चले जाएं। और यही अरदास करें कि सच्चे पातशाह तू ही हमारा सहारा है, तू ही हमारा गुजारा है, तू ही हमारी आस है, तू ही हमारा आसरा है, तू ही हमारा सब कुछ है। जब हम इसके आगे अपने आप को समर्पित कर देते हैं तो फिर ये हमें अपने चरणों में जगह देता है, फिर ये हमें शक्ति देता है हर दुख सुख से बाहर निकलने की। ये हर पल हमारे साथ खड़ा है, फिर कोई भी ऐसा पल नहीं है जिस पल ये हमसे दूर है। नहीं, सतगुरु के चरणों में यही मांग मांगते हैं, जिस तरह विश्वास बनाया है इसी तरह विश्वास बना रहे। हे देव समर्पित कर पाऊँ हर श्वास तुम्हारे चरणों में, दृढ़ से दृढ़तर होता जाए विश्वास तुम्हारे चरणों में। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.